नमस्कार, लॉजिक ईआरपी में आपका स्वागत है। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो के लिए बेल आइकन दबाएँ। हम इस फीचर को sale bill touch screen window में देखेंगे। आप देख सकते हैं कि इस आइटम का बैच 2018 में एक्सपायर हो गया है, लेकिन जब हम इस बैच की आइटम को बेचने की कोशिश करते हैं तो एक मैसेज दिया गया है कि यह बैच इस डेट को एक्सपायर हो गया है। तो आप अपनी पसंद के अनुसार येस या नो दबा सकते हैं। अगले आइटम के दो बैच हैं, दोनों ही एक्सपायरी के करीब हैं। सेल बिल की तारीख को ध्यान में रखते हुए पहला बैच लगभग चार महीने में एक्सपायर हो जाएगा और दूसरा दो दिनों में एक्सपायर होने वाला है। नियर एक्सपायरी और एक्सपायर हो चुके बैचों को लाल रंग में हाईलाइट किया जाता है। हालाँकि आप F9 दबाकर नियर एक्सपायरी बैचों के मार्किंग को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ अपनी पसंद के अनुसार टाइम पीरियड बदलें। तो टाइम पीरियड को तीन महीने में बदलकर पहले बैच को लाल रंग में हाईलाइट नहीं किया गया है। मुझे उम्मीद है यह वीडियो मददगार था। देखने के लिए धन्यवाद। Like, share and subscribe.